वे वियूर्ज मेके स्टूडियो से आप सभी के वज़का तारिक महता शो इस वक्त अपने अधाकारों की गले की हड़ी बन गया है और एक एक करके तमाम एक्टर्स इस शो को छोड़कर जा रहे हैं इस वक्त जौन सी एक्टर्स इस वक्त प्रॉब्लम में नज़र आ रही है वो सोनो का किरदार अदा करने वाली पलिक आरका हैं मीडिया रिपोर्ट के मताविक बताया जा रहा है कि पलिक आरका ने अपनी प्रॉडक्शन कंपनी से कांट्रेक्ट खत्म कर दिया है और उन्होंने ना सिर्फ ये कांट्रेक्ट खत्म किया बलके उन्होंने कांट्रेक् टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मताबिक यह चीज सामने आई है कि उन्हों ने इस शो को काफी अर्शे से जॉइन कर रखा था और वो सोनु का किरदार अदा कर रही थी लेकिन अभी उन्होंने थर्ड पार्टी इंडॉर्समेंट किया है जिसकी ना तो उन्होंने कि कि जानकार ली और ना इस चीज की लिखत पड़की जिसके करदार को काफी नुक्सान पौंचा। बल्कह टीवी शो और प्रोडेक्शन कंपनी को की काफी चिक चाहिक उठाथ लिए है कि पलका आंका को इस वक्त कानूनी नूटिस पेजा जाए क्योंकि उन्होंने ये बौ प्रडेक्शन कंपनी अपना कोई शुरू करती है उससे पहले वो एक्टर्स के साथ ही कॉंट्रेक्ट करती है कि वो इस शो के दुआरा किसी और शो में काम नहीं करेंगे क्योंकि इससे कंपनी को नुकसान होता है अब ये कॉंट्रेक्ट क्योंकि आलका तोड़ चुकी है इसलिए ये कंपनी इस वक बहुत ज़्यादा लॉस में जा रही है और परिशान दिखाई दे रही है फिलाल तारिक मैं तक प्रडेक्शन कंपनी ने पलक को कानूनी नोटिस तो नहीं बेजा लेकिन उन्होंने उनकी अच्छी शेक्लाश ली और उन्होंने ये कहा कि आप आइंदा ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगी क्योंकि इससे प्रडेक्शन कंपनी को काफी नुकसान होगा बलके आपकी किरदार को भी नुकसान पहुंच सकता है तारिक मैंता क्योंकि एक्टर्स इससे पहले भी इस शो को छोड़कर जा चुके हैं स्पेशली जिन्होंने तारिक मैता का रोल अदा किया अरोड़ा साब ने भी ये शो छोड़ा था जिस पर काफी बहस हुए उनको काफी बातें सुनने को मिली थी जिस पर वो ये शोड़कर जा चुके तारिक मैता शो के अदाकारों ने क्यों ये शोड़ा जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सेट पर शूटिंग के दुरान उनसे अच्छे शेवरताओं नहीं किया जाता था अब सोनु का किरदार अदा करने वाली पलक भी इस वक्त तारिक मैता में ये तीसरी एक् अपने कहां से आती हैं और कौन आपको यह चीजें पहुंचा रहा है क्योंकि मेरा अभी किसी से कोई स्था को कॉंट्रेक्ट नहीं हुआ और नहीं मुझे किसी किसम का कानोनी नूटिस आया है दोस्तों इस वीडियो के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं हमें अपनी झाल